इसराइल हमास युद्ध के बीच लेबनान का आतंकी संगठन Hezbollah लगातार इजरायली सेना पर मिसाइल, रॉकेट और गोले बारूद से हमले कर रहा है ताकि इजरायली सेना का ध्यान गाजा से हटे। लेकिन इसराइल के पीएम बेंजामिन Netanyahu ने ऐलान कर दिया है कि वो लेबनान और इसराइल बॉर्डर पर सुरक्षा के मूलभूत हालातों को बदल कर रख देंगे। Netanyahu के इस बयान से साफ हो गया है कि इसराइल Hezbollah पर सीधा हमला कर सकता है। उसकी सबसे बड़ी वजह है कि हाल ही में आईडीएफ ने लेबनान में घुसकर एक ड्रोन के जरिए हमास के एक बड़े कमांडर को ढेर कर दिया है और इसके बाद 8 जनवरी 2024 को एक बार फिर से इजरायली सेना ने दक्षिणी लेबनान में एक एयर स्ट्राइक की है। इस एयर स्ट्राइक में Hezbollah का सीनियर कमांडर विसम अल तावील मारा गया है। Hezbollah के लिए विसम की मौत एक बड़ा झटका है। विसम Hezbollah की राडवान फोर्स का कमांडर था और इस हमले से अब तय हो गया है कि लेबनान और इसराइल के बीच सीधी जंग छिड़ सकती है। लेकिन इसराइल के रक्षा मंत्री योव गैलेंट का कहना है कि Hezbollah को पूरी तरह से खत्म करना नामुमकिन है और इसलिए इसराइल को Hezbollah के साथ राजनीतिक सुलह जरूर करनी चाहिए। गैलेंट ने अपने इसी बयान में आगे कहा कि उत्तरी गाजा में लोगों की वापसी को युद्ध के तीसरे चरण से नहीं जोड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि इजरायलियों को कैद से छुड़ाने के लिए एक अन्य योजना होगी और इसे उत्तरी गाजा में लोगों की वापसी से जोड़ने का मतलब नहीं बनता। वहीं दूसरी तरफ Hezbollah के साथ जंग को लेकर इसराइल के एक मिलिट्री कमांडर रॉय शेरॉन ने इजरायली news channel can news से कहा कि यदि इजरायली सेना Hezbollah की रैडवन फोर्स के खिलाफ बड़े अभियान में शामिल होती है तो संभावना है कि ये एक बड़े युद्ध में तब्दील हो जाए। शेरॉन ने जोर देकर कहा कि इसराइल को Hezbollah की इलीट फोर्स के जोखिम को खत्म करना चाहिए और उसके साथ बिना पूर्ण युद्ध में शामिल हुए रेडवन फोर्स को बॉर्डर से करीब 8 किलोमीटर दूर ही रखना चाहिए। लेकिन इसे हासिल करने के लिए शेरॉन ने टेक्नोलॉजी की मौजूदगी को लेकर अनिश्चितता जरूर जाहिर की है। आपको बता दें कि इजरायली सेना जैसे जैसे गाजा में तबाही मचाती हुई आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे Israel Lebanon बॉर्डर पर हमले तेज हो गए हैं। हालांकि कुछ अमेरिकी अधिकारी Netanyahu को यह हिदायत दे चुके हैं कि वो लेबनान के साथ युद्ध न छेड़े, क्योंकि ऐसा करने पर इजरायली सेना दो मोर्चों पर बढ़ जाएगी और उतनी ताकतवर नहीं रह जाएगी, जिसका खामियाजा इसराइल को ही भुगतना पड़ेगा।